One go.
आज से हम भगवान बुद्ध की जो उस समय के वातावरण के आसपास में एक भाषा जिसको मगधी या पाली बोलते हैं, उसको सरल रूप में बताने का प्रयास करेंगे, क्योंकि पाली बहुत सरल भाषा है और इसको सरल भाषा के रूप से ही कोशिश करेंगे कि ये जो इसका रहस्य है वो निकल के बाहर आ जाए और लोग इसको जानना शुरू कर दें। बेसिकली हम जो आज हिंदी बोल रहे हैं और जो ये हिंदी भाषा जो मैं इस समय बोल रहा हूँ, ये हिंदी भाषा पाली के समय या भगवान बुद्ध के समय में इसके कहीं कोई अता पता नहीं था। भगवान बुद्ध के समय में जो भाषा बोली जाती थी, एक तो भाषा थी छांदस, यानी जो छंद में बोली जाती थी, छंद के रूप में उसको वैद की भाषा यानी वेद की भाषा या छंद की भाषा। एक भाषा थी जो प्योर पब्लिक की भाषा थी, आम आदमी की भाषा थी, जो प्राकृतिक थी, जिसको मगधी बोला करते थे। मगधी को ही बाद में पाली का नाम दिया। और एक छंदस और पाली को मिला के, यानी छंदस को और मगधी को मिला के अर्ध मागधी, यानी आधी मागधी होती थी, जिसको आधी पाली बोल सकते हैं, जिसमें जो जैन के लोग थे, जो जैन वाले लोग थे, उन्होंने अपने आगम लिखे हैं, अपने उन्होंने साहित्य लिखे हैं और वो उसको इस्तेमाल करते थे। तो तीन भाषाओं की बात लगभग मिलती है। पाली को सीखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पाली बहुत सरल है और पाली में धम्म को आसानी से समझा जा सकता है। और पाली बहुत सरल इसलिए है क्योंकि पाली आज भी मैं जो बोल रहा हूँ वो पाली का ही रूप रूप है। पाली कोई नई भाषा नहीं है। प्राचीन समय से जो हमारे लोग बोलते आ रहे हैं वो पाली ही भाषा है, क्योंकि संस्कृत भाषा पाली के बाद बनी है। पाली का मतलब है प्राकृतिक पाली जो प्रकृति से बनी है, मनुष्य ने खुद बोलनी सीखी है। और संस्कृत का मतलब है जो उस भाषा को संस्कृत किया गया है, मॉडिफाइड किया गया है, या उसमें कुछ जोड़ा गया है या घटाया गया है, वो संस्कारित भाषा हो गई। इसलिए दुनिया में संस्कारित भाषा हजारों हैं और जो प्राकृतिक भाषा है वो बहुत कम भाषाएं होती हैं जो ओरिजिनल भाषा होती हैं। लगभग 6500 दुनिया के अंदर भाषाएं जो बोली जाती हैं और भारत में लगभग 1600 भाषाएं बोली जाती हैं। और इन 1600 भाषाओं में 122 भाषाएं ऐसी हैं जो मेजर भाषाएं हैं, जो इम्पोर्टेंट भाषाएं हैं, और 22 भाषाएं ऐसी हैं जो हमारा संविधान स्वीकार करता है, जिनको जिनको ये कहता है कि ये संविधान की मेन भाषाएं हैं। और हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है संविधान के हिसाब से आज की डेट में भी। मगर सबसे ज़्यादा हम जो इस्तेमाल करते हैं वो कॉन्टिनेंटल भाषा, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय भाषा जो इंग्लिश है, उसका इस्तेमाल भारत में करते हैं। तो पाली के बारे में बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि पाली सीखने के लिए आपको 10 दिन की क्लास जो प्रोफेसर प्रफुल्ल गढ़पाल जी चलाते हैं, और वो दस दिन का रेजिडेंशियल क्लास चलाते हैं, वो बहुत उत्तम है। मैंने वो क्लास की हुई है। आज जो मैं कुछ पाली में आपको बताने की स्थिति में हूँ वो वहाँ से मैंने सीखा है, तभी मैं आपको बता पा रहा हूँ। मैं यहाँ इनबॉक्स में आपको प्रोफेसर गढ़पाल जी का नंबर दूंगा, उनकी क्लासें चलती रहती हैं। वो नंबर लेके आप उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं और जिनको पाली सीखनी है वो दस दिन का कोर्स उनसे वहाँ कर सकते हैं। और जैसे मैं आज पाली में आपको बता रहा हूँ, फिर आप वैसे ही पाली लोगों को बता सकते हैं। पाली का बहुत अच्छा अध्ययन, बहुत बढ़िया पाली वो सिखाते हैं, बोलना भी सिखाते हैं, लिखना भी सिखाते हैं और पढ़ना भी सिखाते हैं। और बहुत और फ्री ऑफ मनी कोर्स है, कोई इसका चार्ज नहीं है, बिल्कुल कोई पैसा नहीं है। रेजिडेंशियल खर्चा आपको खुद देना होगा, दें या ना ना दें, वो बड़े दयालु हैं, बड़े अच्छे हैं, क्योंकि उनको सिखाने का शौक़ है, तो आप वहाँ उनको जाके सीख सकते हैं। देखिए, <clears throat> पाली कोई टफ भाषा नहीं है। कोई कहता हो कि पाली कैसे सीखेंगे, कैसे नहीं सीखेंगे, पाली बहुत ही, क्योंकि हिंदी में जो लोग हिंदी पढ़ते हैं और सुनते हैं, जानते हैं, या हिंदी से संबंधित कोई भी भाषा, वो पाली को फटाफट छः महीने में, तीन महीने में, एक साल में सीख सकते हैं आराम से। क्योंकि पाली जो पुरानी भाषा है, इसके आपको पाली के नाम के बहुत ज़्यादा गांव भी मिलेंगे। और पाली वाले जो लोग हैं, पाली वाले वो लोग हैं जो पाली को सीखते थे और सिखाते थे, वो आज भी भारत में पाली वाले लोग हैं। और राजस्थान में तो पूरा पाली का पाली एक जिला भी है और पाली बहुत ज़्यादा गाँव भी है। तो पाली कोई ऐसी वो नहीं है कि जो गायब हो गई भाषा, पाली थोड़ी सी कन्वर्ट भाषा हो गई है। और बुद्ध ने जितने भी जितने भी उपदेश दिए या अपने शिष्यों को या जो भंतों को उन्होंने आदेश दिया, उन्होंने कहा कि आपको लोक भाषा यानी कि पब्लिक की भाषा यानी कि जो लोगों में भाषा प्रचलित है उसी में देने हैं। तो उन्होंने स्पष्ट आदेश दिया था कि आपको सिर्फ पाली या ऐसी भाषा में कन्वर्ट करना है, जितना भी मटेरियल है, जो भी मैंने सिखाया है, जो आम भाषा है, ऐसी भाषा में नहीं करना जो अभिजात्यों की या जो स्पेशल वर्क की या बहुत कम लोगों लोगों की भाषा है, ऐसी भाषा में इनको कन्वर्ट नहीं करना। और ये बात मानी गई। इसलिए और भाषाओं में, क्योंकि बाद में संस्कृत में भी वो साहित्य चेंज हुआ और अर्धमागधी में भी मिलता है जो जिसमें जैन के आगम लिखे हुए हैं। तो पाली को सीखने के लिए आपको करना क्या है, पाली को सीखने के लिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि पाली कैसे काम करती है। देखिए, आप जब बोलते हैं बुद्धो और बुद्धा, आपने देखा होगा अंग्रेजी में बुद्धा बोलते हैं, तो बुद्धा जो बोलते हैं, बुद्धा का मतलब है बहुत सारे बुद्धा और बुद्धों का मतलब है एक बुद्ध। अगर आप मेरा नाम बोलेंगे सुधीरो तो इसका मतलब है एक सुधीर, और अगर बोलेंगे सुधीरा तो इसका मतलब बहुत सारे सुधीर हो गए। ये बड़े सिंपल सी बात है। हम बोलते हैं बुद्धंग नमामि, बुद्धंग नमामि, तो बुद्धंग जो शब्द है बाद में अंग लगा हुआ है, बुद्धंग नमामि को हम हिंदी में बोल सकते हैं बुद्ध की नमामि, यानी बुद्धंग का मतलब है बुद्ध की नमामि। अब बाद में हमने इसमें हिंदी में की जोड़ दिया, यानी बुद्ध की कर दिया, और बुद्ध की को अगर एक शब्द बोलेंगे पाली में तो बुद्धंग हो जाएगा, बुद्धंग नमामि यानी बुद्ध की नमामि। और बहुत सारे बुद्धों की तो बुद्धे नमामि, यानी बहुत सारे बुद्धों की नमामि, तो बुद्धे नमामि हो गया।
यहाँ जो का, की, के, से, पर, में, ये शब्द पाली के अंदर शब्द के साथ जुड़े होते हैं और इनके छोटा सा एक नियम है, ज़्यादा बड़ा नियम नहीं है। जैसे हम कहते हैं बुद्धेन, यानी ये कहें कि ये काम किसने किया, तो हम कहेंगे बुद्धेन। बुद्धेन का मतलब है बुद्ध के द्वारा हुआ। या ये काम किसने किया, तो हम कहेंगे सुधीरेन, यानी सुधीर के द्वारा हुआ या सुधीर ने किया। कितना आसान है। अगर बहुत सारे बुद्ध करते हैं तो कहेंगे बुद्धे ही। किसने किया ये काम? बुद्धे ही, यानी इतने सारे बौद्धों ने किया, बुद्धों ने किया। ऐसे ही अगर हम कहते हैं, आपने देखा होगा क्या कहते हैं, नमो बुद्धाय, नमो बुद्धाय बोलते हैं, तो नमो बुद्धाय का मतलब है बुद्ध के लिए नमन। इसको हम नमो बुद्धस्य भी बोलते हैं। यानी किसके लिए नमन है? बुद्ध के लिए नमन है। यानी कोई अगर सुधीर के लिए नमन करेगा तो वो करेगा सुधीराय या सुधीरस्य नमन। तो इतना सिंपल है, यानी के लिए जो शब्द है वो सिर्फ इस या आय से जुड़ गया है। हम कितनी बार इस्तेमाल करते हैं नमो बुद्धाय, नमो बुद्धस्य, यानी बुद्ध के लिए नमन, इतना स्पष्ट है। अगर हम ये कहें कि से, यानी कि जैसे अमृतसर से, तो इसका एक बड़ा सिंपल सा है कि अमृतसर तो, अमृतसर से का मतलब अमृतसर तो। आज भी पंजाबी में ये बोला जाता है भटिंडा तो, अमृतसर तो, या मुंबई तो, या गुजरात तो, या क्या बोलते हैं दिल्ली तो। तो का मतलब है से। तो पाली से ही ये से बना है। मगर इसके तीन शब्द और भी आते हैं जिसमें बुद्धा, बुद्धमा और बुद्धस्मा, यानी ये चार शब्द हैं। चार शब्द याद ना रहे, आप एक याद रखें तो लगा दें, यानी सुधीर तो, सुधीर से, मुंबई से, तो से का मतलब यहाँ ऐसा आ जाता है। और फिर अगर काकी के हैं, यानी कि ये किसकी किताब है, हम कहें बुद्ध की किताब है, तो बुद्धस्य, बुद्धस्य का मतलब है बुद्ध की किताब, यानी बुद्धस्य अगर कहेंगे तो बुद्ध की हो गया। ऐसे ही अगर हम ये कहें कि ये मैं या पर में अगर करें तो बुद्धे हो गया, बुद्धेमी हो गया। तो ये इस तरह से बहुत सिंपल चलते हैं, इसमें ज़्यादा कोई ख़ास बात नहीं है। आप एक किताब लेंगे जो इकतीस दिन में पाली कैसे सिखाएं, वो किताब आप मंगा लें या पाली की कोई भी किताब मंगा लें, उसमें आप देखेंगे जैसे जैसे आप क्या बोलते हैं पढ़ते जाएंगे और ये वीडियोस देखते जाएंगे, वैसे वैसे आपको समझ में आता जा जाएगा। ये बहुत ही आसान और बहुत ही सरल है पाली में। पाली में जैसे आपने हरियाणा में एक देखा होगा, कहते हैं कि कित हांड रहा है, अरे कित हांड रहा है, हांडने का मतलब होता है घूमना। पाली में हांडने का मतलब घूमना होता है, क्योंकि भगवान बुद्ध कंपा कंबासपुर में आए थे और सारे के सारे लोग ईरान तक Buddhist थे, तो पाली यहाँ से लेके ईरान और चीन और जापान और वहाँ तक फैली हुई है। जो सुंग मंग तंग जुंग अंग वंग है, ये सारे अंग वाले वर्ड जितने भी हैं पाली के हैं, जो समय समय पे आप जैसे जैसे पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा। ये ची चा चू वाले भी सारे वर्ड पाली के हैं जो उधर चलते हैं। तो ये बहुत एक इंटरनेशनल भाषा है पाली, और ये थोड़ी सी भूली जा चुकी है। अगर आप थोड़ा सा इसको याद करेंगे तो आप खुद पाली बोलते हैं। पाली के दूसरे सेशन में हम इसको और सिंपलीफाई करके, सरल करके आपको बताएंगे। धन्यवाद।